Assalamu viewers, my name is Rizwan Cheema and welcome back with another video of Capital Smart City. This video is uh, about a new site which isn't launched yet, but इसको डेवलप करना शुरू कर दिया गया सोसाइटी ऑफिशियल्स की तरफ से। ये उस साइट की वीडियो है। इस साइट का नाम है HARMONY RESIDENCE APARTMENTS और इस साइट की लोकेशन जो है वो आर वन रोड मेन जो इसकी विड्थ है वन एटी फीट उस पर वाक़ है। और अगर हम बात करें ब्लॉक्स की तो ये ओवरसीज़ ब्लॉक वन सेक्टर डी में वाक़ है, डी फॉर डेल्टा उसमें वाक़ है। और इसकी लास्ट वीक जब मैंने विजिट किया था तो सिर्फ डिगिंग स्टार्ट की थी उन्होंने, और अभी जब रिसेंट विजिट किया तो उसमें ये आपके सामने है कि इस वक्त यहाँ पे इवन जो नीचे बेस का काम होता है, जो नीचे राफ्ट डलने का काम होता है, उस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दी गई है। Before going into the depth मैं सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ मैप पे कि ये वाली साइट कहाँ पे लोकेटेड है। इस वक्त हम स्क्रीन पे Capital Smart City जो ओवरऑल मैं इससे पहले साइट वीडियोस बना चुका हूँ, उनके जो पॉइंट्स पे लोकेशन पिन कर चुका हूँ आप देख सकते हैं, जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। हम बात करें मैप की तो ये जो मैप है ये बेसिकली ओवरसीज़ डिस्ट्रिक्ट वन या ब्लॉक वन का मैप है और इसमें जो करंट साइट है ये SITE 25, ये है ब्लॉक डी में HARMONY RESIDENCE APARTMENTS. और अगर हम बात करें इस ब्लॉक डी की, इसके बाद मैं आपको सैटेलाइट इमेजेस दिखाता हूँ कि पहले क्या था और अब क्या है, इसमें क्या चेंजेस हैं डेवलपमेंट में। तो इसकी हम चार साइड्स की बात करते हैं। नॉर्थ साइड पे इसके ब्लॉक डी के विलास वाक़ हैं जो बनते हैं टेन मरला के। अगर हम बात करें ईस्ट साइड पे तो बनते हैं आर वन रोड जो कि one eighty feet wide main boulevard है, जो यहाँ तक कारपेट हो चुका है बाय the way. अगर हम बात करें इसके साउथ साइड पे तो साउथ साइड पे इसके दोबारा बनता है ब्लॉक सी और प्लस एक ये linear parks plus main road या सर सैयद एवेन्यू। अगर हम बात करें इसके वेस्ट साइड पे तो वेस्ट साइड पे इसके बनते हैं वही फाइव मरला के हारमनी इसके सॉरी ट्रिवलेज ब्लॉक डी के विलास। तो अब देखते हैं जी इससे पहले ये वाला पार्ट लोकेशन में क्या था, यानी कि सैटेलाइट लोकेशन में पहले इस जगह पे कितना काम हुआ था और आज इस जगह पे कितना काम हुआ है। ये जो आप साइड लोकेशन देख रहे हैं बेसिकली सितंबर 2018 की है और इसके बाद ये वाली जो इमेज है ये बनती है आपकी जून 2019। नेक्स्ट साइट इमेज ये बनती है जी अप्रैल 2020, फिर मई 2020 and this is the most updated, ये जुलाई की है, इससे ज़्यादा कोई अपडेट इमेज हुई नहीं है। अब इसमें ये वाला पार्ट जो है बिल्कुल मैप पे शो नहीं हो रहा क्योंकि इसमें भी आ, जब मई में ये सैटेलाइट इमेजेस अपडेट हुई थी गूगल अर्थ पे तो तब इसमें इस वाले पार्ट में डिगिंग स्टार्ट नहीं हुई थी। अब इनफैक्ट मैं इसको आपको एक्चुअल साइट फुटेज दिखाता हूँ कि इस एरिया में अब कितना काम हुआ और क्या काम हो रहा है और किस सराउंडिंग में ओवरऑल जो चार साइडें मैंने आपको एक्सप्लेन की हैं, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ। अगर हम बात करें थोड़ा सा लार्जर एस्पेक्ट में तो नॉर्थ साइड पे इसके ऊपर वाली साइड बनता है ब्लॉक ई, ईस्ट साइड की बात करें तो यहाँ पे ये लेक व्यू अपार्टमेंट्स बाकी चीज़ें, बल्कि चहान डैम की सराउंडिंग में जो भी चीज़ें बननी है जैसे fashion gallery, sales gallery plus ये बस सब चीज़ें यहाँ बनेगी। अगर हम बात करें वेस्ट साइड पे तो इसके बनता है ब्लॉक जी और अगर हम इसके बात करें साउथ साइड पे बैक साइड पे तो इसका बनता है ब्लॉक सी। ये लार्जर एस्पेक्ट में शुरू में आपको दिखा दिया अपार्टमेंट्स का और ये ओवरऑल जिस ब्लॉक में लोकेटेड है उनकी चार साइड पे क्या वाक़ है ये आप देख सकते हैं। अब देखते हैं जी एक्चुअल साइट फुटेज। इस वक्त स्क्रीन पे जो इमेज देख रहे हैं, ये फुटेज देख रहे हैं, ये बेसिकली SITE 25 की अपडेटेड फुटेज है और ये ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर 2020 की अपडेटेड फुटेज है। और इसमें आपको बैक साइड पे जो रोड नज़र आ रहा है ये आर वन रोड मैंने बताया था शुरू में ब्लॉक डी तक कारपेटिंग हो चुकी है और इसकी सराउंडिंग में जो ब्लॉक डी के विलास हैं उनका उन पे भी कंस्ट्रक्शन का काम काफ़ी तेज़ी से जारी है। एक बात मैं बताता चलूँ यहाँ पे कि ब्लॉक डी में जो विलास हैं ये बेसिकली यहाँ पे पाकिस्तानी मार्केट में नहीं सेल किए गए। ये पूरा ब्लॉक एक यूके बेस्ड कंपनी है, ट्राई विलास या ट्रिवलीज, I don't know the exact pronunciation, उस कंपनी को सेल आउट किया गया था और उन्होंने ये सारे विलास यूके में सेल आउट किए हैं। इनके जो कुछ मॉडल विलास हैं उस पर भी काम हो रहा है और बाकी सराउंडिंग में आपके सामने है। इस वक्त जो इनफैक्ट साइट फुटेज आपके सामने है ये एग्जैक्ट HARMONY RESIDENCE APARTMENTS में डिगिंग होने के बाद जो इनिशियल राफ्टिंग बिछती है, यानी कि नीचे जो बेस बिछती है जिस पे सारा स्ट्रक्चर खड़ा होता है, उस पर काम जारी है। और कुछ कॉलम्स के आपको बीम्स भी, कुछ कॉलम के आपको स्ट्रक्चर नज़र आ रहे होंगे। ये कॉलम्स जो हैं यहाँ से रेज किए जाएंगे और उसके बाद ग्राउंड प्लस सेवन, ये टोटल बारह कनाल की बिल्डिंग है ऑलमोस्ट, और इस पे ग्राउंड प्लस सेवन का जब स्ट्रक्चर बनेगा तो नीचे यहाँ पे कमर्शियल शॉप्स होंगी, कमर्शियल आउटलेट्स, जो ब्लॉक डी के विलास हैं, यानी कि overseas district one block D या overseas block one sector D, इस डी के जो विलास बनेंगे जिनको पोजेशन आने वाले साल डेढ़ साल या दो साल में दे दिया जाएगा, उन लोगों के लिए यहाँ पे एक प्रॉपर मार्केट होगी जिसको वो इजीली एक्सेस कर सकते हैं। अब बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि साइट पे अभी ना कोई मार्केट है, ना कोई ऐसा हॉस्पिटल है, ना कोई और चीज़ है, तो यहाँ पे साइट पे पोजेशन मिल भी जाए तो क्या ये चीज़ें अवेलेबल होंगी? तो उसका आंसर ये है कि अभी जो ब्लॉक डी है उसमें इनिशियली एक तो जो हॉस्पिटल का प्लॉट है जो ब्लॉक ए और बी के दरमियान में है, लेकिन उनके ऑपोजिट साइड पे है, lake view Capital Hills lake view block वाली साइड पे। हॉस्पिटल काम वहाँ पे हो रहा है, उसकी मैं वीडियो आने वाले दिनों में पोस्ट कर दूंगा इंशाल्लाह। और ये जो आप कह लें कि मार्केट ब्लॉक डी में लेट से विलास बने बनाए घर बेचे जा रहे हैं, यहाँ पे प्लॉट्स नहीं सेल किए जा रहे, यहाँ पे बने बनाए घर हैं, तो डेफिनेटली जब इनका पोजीशन मिलेगा तो डायरेक्टली लोग यहाँ पे उसी दिन भी शिफ्ट हो सकते हैं। तो उसके लिए उनको एक्सेस में होना एक मार्केट या क्लास थ्री मार्केट या जो भी आप कह लें कि शॉपिंग जोन जहाँ पे उन्हें कुछ घर के लिए कुछ भी एसेसरीज चाहिए हो या अम्यूनिटीज़ जो भी रिक्वायर्ड हैं, वो यहाँ पे नियर बाय उनको वो फैसिलिटी अवेलेबल होगी। तो इस ब्लॉक का मरकज़ I think sole purpose यही होगा कि ब्लॉक डी में जो विलास बने हैं, क्योंकि Capital Smart City को ओन करता है H R L, H R L एक पाकिस्तानी कंपनी है और जिस कंपनी ने ये बाय किए हैं ये यूके बेस्ड कंपनी है, तो अपनी ऑटोमेटिकली उनको एक इमेज का भी होगा कि हम एक यूके बेस्ड कंपनी को पूरा ब्लॉक सेल कर रहे हैं, तो ऑटोमेटिकली जब उनके रेजिडेंट्स को पोजेशन मिले तो उनको कोई ऐसी फैसिलिटी ना हो जो साइट पर अवेलेबल ना हो। क्योंकि इसके अलावा जो मस्जिद है वो यहाँ से चंद सौ मीटर कह लें के फासले पे है, बल्कि वॉकिंग डिस्टेंस पे इनफैक्ट ब्लॉक डी के बिल्कुल साथ ब्लॉक सी है जहाँ पे वो वाक़ है। इसमें जब कमर्शियल मार्केट बन जाएगी तो ऑटोमेटिकली यहाँ के जितने रेजिडेंट, अभी आप मॉडल विलास भी देख रहे हैं, जो मॉडल विलास में दो बन गए हैं, फाइव फाइव मतलब कि मैंने काफ़ी हाइट से रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो शायद उतने बड़े नज़र आ ना नज़र आ रहे होंगे स्ट्रक्चर, लेकिन यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इस पर ब्लॉक डी पे नो डाउट काम हो रहा है। मैंने जो भी पीछे लेआउट प्लान भी आपको दिखाया है, जिन स्ट्रीट्स पे अभी इनिशियली मतलब I don't know कि उनको सेल किया गया या नहीं किया गया, क्योंकि मैं ट्रैवलिस को डील नहीं करता। तो यहाँ पे जो ब्लॉक डी के अंदर जितने विला सेल हुए हैं तो उनके लिए जो बेसिक कम्युनिटीज़ होती हैं उसका अरेंजमेंट यहाँ पे ऑलरेडी हो चुका है। अब बात करते हैं जी इसकी चार साइड्स पे। इसकी नॉर्थ साइड पे मैंने जैसे मैप में बात की थी ऊपर वाली साइड पे, तो इसके ब्लॉक ई वाइडर प्रोस्पेक्ट में देखें, ब्लॉक ई और ब्लॉक एफ वाक़ है। ब्लॉक ई में सिर्फ फाइव मरला के प्लॉट्स हैं और ब्लॉक ई और डी के दरमियान जो कनेक्टिंग रोड है उस पर पहले काम नहीं हुआ था। यानी बहुत सारे लोगों ने पहले कमेंट भी किया था वीडियो पे, मैंने एक वीडियो में उस कमेंट्स का आंसर भी किए थे कि ब्लॉक डी और ई के दरमियान में ये सारा ग्रीन पैच है। तो अभी आप देख लें आपके सामने सारा कुछ, उसकी ब्राउनिंग का काम हो चुका है, इनिशियल जो काम होता है, और कुछ थोड़ा सा पार्ट रह गया वो भी आने वाले दिनों में इंशाल्लाह ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद जब ये रोड कनेक्ट होगा तो ब्लॉक ई और डी को डायरेक्ट एक्सेस मिल जाएगी विद द मेन रोड, क्योंकि ई ब्लॉक का तो वैसे भी अप्रैल में पोजीशन आना है तो आपको आइडिया हो जाएगा। बैक साइड पे overseas block one sector one block F है, जिसका बहुत सारे सब्सक्राइबर सवाल करते रहते हैं कि ब्लॉक एफ की वीडियो नहीं आती। तो जैसे मोहसिन वाला एक सब्सक्राइबर ने रिसेंटली सवाल किया था कि ब्लॉक एफ की वीडियो, तो मोहसिन भाई ये सिनेरियो आप देख सकते हैं कि यहाँ से वहाँ तक गाड़ी नहीं जा सकती। मैं ड्रोन से कुछ वीडियो रिकॉर्ड तो कर लूँगा, लेकिन मुझे खुद एक्सप्लेन करते हुए आइडिया नहीं होगा ये क्या चीज़ है, कौन सी स्ट्रीट है, कौन सा ब्लॉक है, नॉर्थ पे क्या है, साउथ पे क्या है। तो उस तरह से एग्जैक्ट आइडिया नहीं मिलता जिस तरह से अभी आइडिया मिल रहा है। मैं बना रहा हूँ वीडियो तो मुझे पूरी साइट की हंड्रेड टेन परसेंट एक्यूरेटी है, एक्यूरेसी है कि ये ये साइड क्या है, लेफ्ट पे क्या है, नॉर्थ पे क्या है, ईस्ट पे क्या है, साउथ पे क्या है, वेस्ट पे क्या है, हर एक चीज़ क्लियर है। जैसे इसकी बिल्कुल बैक साइड पर जो है मैंने बात की थी वेस्ट साइड पर तो ब्लॉक एच है जो रेजिडेंशियल ब्लॉक है, जिसका पोजेशन अभी अनाउंस नहीं हुआ लेकिन आने वाले दिनों में हो जाएगा। इसकी बात करें हम साउथ साइड पे यानी बैक साइड पे, इसकी नीचे वाली साइड पे जिसे कहते हैं मगरिबी साइड शायद, और overseas one block sector C है वहाँ पे, जहाँ पे सिर्फ टेन मरला के प्लॉट्स हैं और वहाँ पे टेन मरला के विलास भी हैं जिनका ऑलमोस्ट एक एक फ्लोर कंप्लीट हो गया, जिसकी मैं आने वाले दिनों में एक वीडियो पोस्ट कर दूंगा। जिन लोगों ने विलास बाय किए उनको आइडिया मिल जाए। और ये HARMONY RESIDENCE APARTMENTS हैं। इन अपार्टमेंट्स का क्या एडवांटेज होगा, जो भी लोग यहाँ पे अपार्टमेंट्स में आएंगे या जो भी कमर्शियल, कमर्शियल का तो मैंने बता दिया कि जो यहाँ के रेजिडेंट्स होंगे ब्लॉक डी के, उनको एडवांटेज मिल जाएगा, नियर बाय कमर्शियल मार्केट आ जाएगी। अपार्टमेंट्स का जो भी लोग खरीदेंगे उनको एडवांटेज ये होगा कि ये जगह, ये अपार्टमेंट्स, वो इस साइड पे जो भी अपार्टमेंट बनेंगे वो सबसे पहले रेंट आउट होंगे। उसकी वजह क्या है कि ओवरसीज़ वन ब्लॉक सी के सामने जो टेन कनाल का एक प्लॉट प्लाजा बन रहा है जिसका नाम लेक व्यू हाइट्स है, जो बिल्कुल ब्लॉक सी के सामने वाक़ है, मोस्ट प्रोबेबली स्मार्ट सिटी का जो एफ इलेवन वाला ऑफिस है, सेल्स ऑफिस, मोस्ट प्रोबेबली वो वहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा। तो वो पूरी एक डीलर्स मार्केट बन जाएगी। ऊपर सेल सेल्स ऑफिस वाले जितने जितने सेल्स पार्टनर हैं उन सबको भी ऑफिस मिलेंगे यहाँ पे, और बाकी जो स्मार्ट सिटी के ऑफिशियल मार्केटिंग का सेल्स ऑफिस है वो भी यहाँ मूव कर जाएगा। मैं इसकी बात नहीं कर रहा, मैं ब्लॉक सी की बात कर रहा हूँ। तो ब्लॉक सी में जब वो आएंगे तो यहाँ पे जितने भी डीलर्स के यानी कि जितने भी रियल एस्टेट एजेंट्स के जितने आगे सब स्टाफ होता है उनको ज़ाहिर सी बात है साइट पे भी घर या नहीं बना के दे सकते आपको, तो वो एक चीज़ रिक्वायर्ड है। ये पीछे लेफ्ट साइड में कैंप ऑफिस मार्क किया है जहाँ पे सारी मशीनरी खड़ी होती है। एक भाई बात भी करते हैं कि यहाँ पे सिर्फ साइट पे दो सौ मशीनरीज हैं। अगर मैं सिर्फ ये सिर्फ कैंप ऑफिस में जो मशीन अभी नहीं ड्यूटी पे या नहीं काम करी सिर्फ उनको काउंट करूँ तो शायद वो ढाई तीन सौ बन जाए। खैर जो यहाँ पे इन अपार्टमेंट के रेंट्स की बात कर रहा था मैं कि रेंट्स की वाइज बात की जाए तो ये वाले सबसे ज़्यादा जल्दी रेंट आउट होंगे। वजह ये है कि जब रियल एस्टेट मार्केट जैसे हमारे ऑफिसेज यहाँ पे खुलेंगे तो हमारा जो स्टाफ होगा उनको ऑफिसेज या रहने के लिए जगह रिक्वायर्ड होगी, क्योंकि डेली बेस पे वो थर्टी सिक्स किलोमीटर जा नहीं सकते आ नहीं सकते। तो ये अपार्टमेंट सबसे ज़्यादा फीजिबल हैं क्योंकि ये हेड ऑफिस से वॉकिंग डिस्टेंस पे हैं, तो इनका रेंट्स काफ़ी भी डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा जल्दी ऊपर जाएगा और काफ़ी ज़्यादा अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है जो भी लोग यहाँ पे बाय करेंगे। So viewers, this was it from today. अगर आपको स्मार्ट सिटी बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए और आज साइट का विजिट भी है तो आपने कोई भी सवाल पूछनी हो मैनेजमेंट से तो मुझे कमेंट्स में लिख के बताइए, मैं ट्राई करूँगा कि उन कमेंट्स को अगली वीडियो में शामिल कर सकूँ। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।